आपको स्वागत करता हूँ जैसे कि आप जानते होंगी पावर ग्रीड में एक नोटिफिकेशन आया वेकंसी के लिए जो कि डिप्लोम वाले इस्टुडेंट बहुत परिशानते के वेकंसी नहीं है वेकंसी नहीं है हमारे माने नहीं है मोदी जी ने योगी जी ने हमारी कुछ सुनी तो पावर ग्रीड में हमारी वेकंसी निगाली जो की special वाला डिप्लोमा के लिए है ना की हम पर B-Tulating वाले बंदा बैटेगा ना और कोई बैटेगा और लिए डिप्लोमा बहुत खुसकवरी की बात है कि डिप्लूमा के लिए वेकंसी आई है जैसे कि आपको दीख रहा हुआ अपडेट कल 24.5.21 को कल नोटेफिकर्शन आ चुका था इसलिए आपको यहां पर रिक्वाइर्मेंट दीख रही होगी कि डिप्लूमा ट्रेणिग फॉर एलेक्टिकल एंड सिविल जो यह नोटिफिकेशन है बस एलेक्टिकल और सिविल के लिए इसमें हम जानेंगे कि कितना एप्लिकेशन फेश है हाउ टू एपलाई कैसे एपलाई करेंगे और किस किस के लिए एविले बनाए तो चलते हैं आगे की तरफ जैसे कि यहां पर इसने पोश्ट गेर टिगरी में डिवाइट कर दिया है वेकंसी को जो हमारे एलेक्टिकल डिप्लोमा के लिए है वो हमारे तीस वेकंसी आई है उसमें जो अन रिजर्व होंगे वो 11 होंगे मतलब जनल वोवी सी के लिए 7 SC के लिए 6, SC के लिए 2, EWS के लिए 4, तोटल वेकंसी है हमारे 30 हैं ऐसे ही single के लिए civil के लिए भी हमारा यहां पर क्या है 5 वेकंसी है उसमें हमारे अन रिजर्व 2 होंगी मतलब जनल के लिए 2 होंगी OVC के लिए 1 होगी, SC के लिए 1 होगी, SC के लिए ही नही है सौरी भाई और EWS के लिए एक है जैसे कि हमारी टोटल वेकंसी हो गए 35 30 हमारी किसकी हुई Electrical Department की और 5 हमारी सेविल की है सबसे खासेत तो बात यह है कि हमारी यह Diploma, Only Diploma Apply कर सकता है ना कि और कोई जो हमारे बैट जाते थे पेपर में B-Tech, M-Tech वाले बंदें यह बहुत ही beneficial टाइम है हमारे लिए जो कि मारे Diploma वेकंसी आई है Only Diploma के लिए तो I hope मैं आप से निवेदन करता हूँ जादा से जादा इस फ़र्म को बरिए तो आगे की तरफ हम चलते हैं जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इसमें क्या जो हैंडिकेप होगा वो भी होगा पर लेकिन को जो सर्टिपिकेट होगा वो सेंटर गवर्मेंट से इस्यू होना चाहिए तब वो एप्लाई कर सकता है आगे बात करते हैं आगे हमारा जॉब डिस्केप्शन जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर जो इलेक्टिकल जो इस्टुटेंट है डिप्लोम वाले उनके पास तीन साल का रिकोनाइट टेक्निकल पोर्ट से क्या होना चाहिए एक सर्टिफिकेट होना चाहिए कि हमने तीन साल किया है और एक खासे दिये बात है कि सब के लिए हमारे यहाँ पर 70% एलाओ है मिनिमम जो इसके मार्क्स है या CGPA जो भी है वो हमारी सिफ 70% मार्क्स होने चाहिए इसमें क्या है अलालक ट्रेड भी है इलेक्टिकल हुई लेक्टोनिक्स हुई इसमें सब हमारे स्टुडेंट एपलाई कर सकते हैं और जो इसकी मैक्जिमम एज है वो जनरल के लिए 27 है वो भी सी के लिए 30 है और SCST के लिए 32 है भाई लोग ऐसा मौका ना छोड़ें बहुत दिन बाद आया है आपको दिख रहा होगा ऐसी सिविल की बात करें सिविल का भी यही फंडा है कि तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए 70 परसेंट मार्क्स होने चाहिए देखो यहाँ पर सीधा सीधा क्लियर कर दिया गया है हाई टेक्निकल क्वालिफिकेशन लाइक बी टेक बी एम टेक एमी विद और बिदाव डिप्लोमा इस नोट एलाओ यहाँ पर क्या है चाहिए बंदे के पास बी टेक है अगर डिप्लोमा नहीं है तो वह एलाओ नहीं कर सकता है इस वेकेंसी के लिए सबसे खास्यत बात आपके लिए यह है और लिस्ट में डिप्लोमा वाले बच्चे बैटेंगे कि देड़किशन की बात कर ले ओविसी के लिए तीन साल का है एसस्यस्ट के लिए पांस साल का ऐसके लिए कोई रिलाग्स जैसनी दिया अब बात करते हैं आगे यह तो पताई है आपको अगर कहीं से भी फॉर्म पर रहे हैं उसका पर डॉमींचाल होना चाहिए उस श्टेट का एक खासत बात है यह कि हर एक स्टेट इसको एप्लाई कर सकता है अब बात करते हैं स्टें इसका स्लेक्शन पूर्स इसका स्लेक्शन पूर्स फोक होगा इसका ओली एक औली Umajalन टेश्ट होगा Jim तेजिकी अफ्रेंस और हमारा ओल्लाइन जो टेस्ट होगा CBT कहते है का उसे 20 बाइच तेस्ट बो टो में डिवाएट करते हैं जो पार्ट बन में होगा उनके टकनीकल होगी उसार्ट से आप एपलाई कर रहे हो 120 question होंगे ठीक और part 2 में aptitude होगा verbal compression होगी quantity aptitude होगी reasoning होगी इसमें हमारी gk नहीं आईगी current affairs नहीं आईगी सबसे अच्छी बार current affairs नहीं आईगी जो बच्चे परिशान होते थे current affairs जो हमारी marks कर चाते थे जो हमारे total question होगे technical के जो हमारे होंगे जो हमारे technical के होंगे वो 120 होंगे और general aptitude जैसे हुए हमारे कितने होंगे 50 होंगे तो total हमारे कितने होगे जो total question होगे total question हमारे 170 होगे ठीक और पताइए आपको 1x4 की तो negative marking होगी छिक तो आगे की तरफ चलते हैं इस test को qualification करने के लिए जो general के बंदे या EWS एंक्लूड करते हैं उनके पास minimum 40% marks subject पार्ट वन में होनी चाहिए पार्ट टू में 30% marks होने चाहिए अगर वो reserve category से है जो reserve category से उसके 30 से लेके 25 marks इन इच separately पार्ट वन और पार्ट टू दौने में होनी चाहिए जबी वो qualification कर सकता इस test को अगर test center की बात करें जो यह पावर ग्रेड है जो cooperation limited इंडिया वेकेंस ही है यह हमारा क्या करता है यह हमारा तीन जगे यह अप्लाई करा सकता है क्योंकि cbt होता वो तीन जगे होता है जैसे कि दहली हुआ आपका जैसे कि आपका दहली हुआ जैसे कि आपका दहली हुआ जैपोर हुआ दहरा दून हुआ यह तीन center टेस्ट के जो कि यहां पर आपकी टेस्ट लिये जाएंगे हैं अब बात करते हैं अगर आपका टेस्ट क्वालिफाई हो जाता है बाइग और आपका क्वालिफिकेशन हो जाता है टेस्ट का तो आपको जो ट्रेडिंग प्रियेड होगी उसमें आपको कितने देजाएंगे 27,000-500 यहां मन्त दीए जाएंगे एक साल की ट्रेनिंग होगी एक साल ट्रेनिंग होने के पात आपको जूर इंजिनीर बना दिया जाएगा जो कि ग्रेड़ फोर्थ कि होगी एट इस्टेज होगी वह ऐस्टीज होगी तो एस फंची होगी सुप्रॉवाइजरी कैटिगरी जो आपका एप्लिकेशन फीस होगा दोनों के लिए सिविल और एलेक्टिकल के लिए वो तीन सुर रुपे देना पड़ेगा आपको अरे जब 37,500 से लेने पड़ाएंगे तो वहीत तीन सुर रुपे खर्च करने में क्या प्रब्लम है क्या प्रब्लम जा रही है ठीक है अब बात करते हैं कैसे एप्लाई करें मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा वहां से जाके आपके सीधी ऑफिशिल वेब साइट पर जा सकते हो वहां से आप फिल कर सकते हो अगर फिल भी नहीं होता है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता दिएगा मैं और उसके उपर भी एक वीडियो बना दूआ है जो इसमें एक सीधा-सीधा दे रखा है फॉर्म बनने के टाइम इमेल आइडी वो ही डालें जो आपका पर्मानेंट हो क्योंकि उस पर आपका कोई भी नोटिफिकेशन आता उसी इमेल पर आइडी पर देख सके है जो आप वह पी जो कलर फोटो साइज अप्लोड करें वो हमार पचास के बीगा होना चाहिए जो कि जीपीजी फॉर्मेट में सबसे में पूरबात यही है डेट अप वर्थ वो ही डालें जो आपकी 10th क्लास में एक बाद चेक कर लेगा 10th मार्क शीट में फिर अप्लोड करें तो इस फॉर्म की जो हमारे स्टार्टिंग गया है वो कल सी हो चुकी है 24.22 से सुबह दसबह से तो इसमें कुछ ऐसा है नहीं है आगे चलते हैं इसमें में कुछ ऐसा नहीं है हाँ जैसे कि मैं बता रहा था आपको अभी जो उप्रिंग डेट ऑल्लाइन सब्मिशन एप्लिकेशन फॉर्म जो हमारे में बता रहा हूं कल 24.22 से स्टार्ट होगी है सुबह 10 एम से कब तक है यह जो इसकी क्लोजिंग डेट है वो हमारी पंदरच है कि दोयर 21 कि देश मला रात के क्या रवेज तक रहेगा कि जो इसकी कट ओफ लगेगी पर पॉज़ क्वालिफिकेशन के ट्रियर नॉर्म साइज अपर साइज क्वालिफिकेशन वो पंदरच है दोयर 21 तक रहेगी ठीक है और रुटन टेस्ट अपी कन फर्म नहीं किया क्यो कि को ना छोड़े ज्यादा से ज्यादा इस फॉंग को भर है क्योंकि यह हमारे लिए एक बैनिफिशल ओफर आया है क्योंकि यह और ली डिप्लुमा एप्लाइग कर सकता है इसमें ना कि बीटेक और ना कि एमटेक कि ऐसी हर अपडेट वीडियो के लिए आप नोटिफिकेशन बटन दबा सकते हो थमसब तो करना मत भूलना वाई और आपको जो रेड में बॉक्स में सब्सक्राइबर बटन दीक रहा होगा उसे दबा दिएगा इससे क्या पता फीटबग देते तो थोड़ा मॉटिवेट और जो नए लोग